नमस्ते दोस्तों, मैं सुखचैन सिंह आप सबका स्वागत करता हूं Android World की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप टेन SNIPER Games के बारे में और यहाँ पे सारे गेम्स है वो काफ़ी शानदार होने वाले हैं क्योंकि सभी गेम्स की GRAPHICS क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा हाई है और स्नाइपिंग करना सभी को पसंद है। जब से पबजी मोबाइल आया ना उसके बाद काफ़ी लोग स्नाइपिंग गेम्स ढूंढ भी रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बेस्ट स्नाइपिंग गेम्स है वो बताने वाला हूँ। सारे गेम्स आपको ज़रूर पसंद आएंगे और अगर एक भी गेम पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करना। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उस नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करें। दोस्तों, लिस्ट पे जो हमारा पहला गेम आता है उस गेम का नाम है स्नाइपर गोस्ट वॉरियर। गेम पूरी तरीके से ऑनलाइन होगा और गेम का साइज है वो 500 एमबी के आसपास रहेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो भाई गेम की GRAPHICS क्वालिटी काफ़ी हाई है। बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि आप पीसी का एक कोई स्नाइपिंग वाला गेम है अपने एंड्रॉइड डिवाइस के ऊपर खेल रहे हो। और यहाँ पे टोटल आपको 200 मिशन देखने को मिलते हैं। टोटल इसका जो गेम प्ले है ना भाई स्टोरी मोड के साथ कैंपेन मोड में वो 15 घंटे लंबा होने वाला है। तो भाई आप यही से अंदाज़ा लगा सकते हो कितना ज़बरदस्त गेम बनाया गया। इसमें आपको rifle, machine guns, machine guns हो गया, ग्रेनेड लॉन्चर हो गया, इसके अलावा और भी काफ़ी सारी चीज़ें मिलेगी। आप अपनी गन्स को अपग्रेड कर सकते हो, अपनी स्नाइपर को अपग्रेड कर सकते हो। तो यार बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। साथ में स्टोरी मोड चल रहा है और ऐसा नहीं है भाई इसमें सिर्फ आप स्नाइपिंग करोगे, इसके अलावा असॉल्ट वाले कुछ मिशंस होंगे जिनमें आपको फायरिंग लगातार करनी है, जैसे मैं अभी कर रहा हूँ, तो उनमें भी काफ़ी मज़ा आता है। तो यार बिल्कुल सेम अगर मैं बोलूँ एक पीसी टाइटल आपको एंड्रॉइड के ऊपर खेलने को मिल रहा है। तो अगर आपने ये गेम अभी तक नहीं खेला ना तो भाई क्या कर रहे हो, इस गेम को ज़रूर ट्राई करना, मेरे कहने पे कर लेना। जैसे मैं बोलता ना कि आंखें बंद करके, तो वही वाला गेम है, ज़रूर डाउनलोड करना। दोस्तों, लिस्ट पे जो हमारा दूसरा गेम आता है उस गेम का नाम है हिटमैन स्नाइपर। भाई स्नाइपिंग गेम्स की बात हो और उसमें हिटमैन का नाम ना आए ऐसा कैसे हो सकता है। तो यहाँ पे गेम का साइज होने वाला है 950 एमबी और गेम पूरे तरीके से ऑफलाइन होगा, ये काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे आप सभी को पता है कि हिटमैन में भाई क्या होता है, आपको टारगेट दिया जाता है तो आपको बड़ी सावधानी से अलग अलग ट्रिक से आप मतलब वहाँ पे एनिमीज़ को मार सकते हो। लेकिन मोबाइल पोर्ट में इतनी ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, लेकिन फिर भी एक अच्छा गेम बनाया गया है, मेरे को काफ़ी पसंद आया था। तो आप बहुत सारी चीज़ें इसमें भी कर सकते हो, स्नाइपर मिशन गेम्स तो होंगे ही और उसमें टोटल डेढ़ सौ मिशन होंगे और अलग दस डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे। तो यार बहुत मज़ा आने वाला है। और यहाँ पे आपको टोटल सोलह यूनिक गन्स है वो देखने को मिल जाती हैं, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। और आप कंप्लीट अगेंस्ट योर फ्रेंड्स मतलब अपने दोस्तों के साथ भी खेल सकते हो, अपना लीडर बोर्ड स्कोर बोर्ड शेयर कर सकते हो कि कौन बेटर है। तो उस चीज़ में करने में काफ़ी मज़ा आता है और स्नाइपिंग करने में तो भाई हिटमैन में एक अलग ही मज़ा है। बाकी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना किस किस ने ये वाला गेम है वो खेल रखा है। दोस्तों, लिस्ट पे जो हमारा तीसरा गेम आता है वो है स्नाइपर फ्यूरी। गेम पूरी तरीके से ऑनलाइन होगा और गेम का साइज है वो दो जीबी के आसपास रहेगा। और भाई Gameloft तो आप सभी को पता है कि हमेशा से अच्छे गेम बनाता आया है और यहाँ पे उन्होंने स्नाइपिंग में भी बहुत ज़बरदस्त गेम बनाया है। दो जीबी साइज सोचो भाई, GRAPHICS क्वालिटी कितनी औसम है और जो स्नाइपिंग करते हैं उसमें भी काफ़ी मज़ा आता है भाई। आप देख सकते हो जो मतलब शॉट दिखाया जाता है गोली जाते हुए, मतलब बहुत ज़बरदस्त लगता है भाई ये वाला सीन, मेरे को तो इसको देख के ही काफ़ी मज़ा आ जाता है। तो यार गेम काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। और यहाँ पे प्लेयर वर्सेस प्लेयर बैटलफील्ड भी देखने को मिलता है, तो मतलब आप उसमें प्लेयर वर्सेस प्लेयर भी खेल सकते हो, तो उसमें भी काफ़ी मज़ा आएगा भाई, काफ़ी शानदार है।
और यहाँ पे भाई आपको थ्री GRAPHICS देखने को मिल रहे हैं, क्लैन वॉर्स होते हैं, टॉप प्लेयर्स आते हैं, तो आप उनके साथ कम्पीट कर सकते हो। तो मेरे को तो काफ़ी पसंद आया था। बाकी Gameloft के गेम भाई शुरू से ही अच्छे होते हैं, थोड़ी आजकल गेम Gameloft है वो स्लो हो चुकी है, लेकिन पहले से भाई Gameloft बहुत ज़बरदस्त गेम बनाता है। बाकी अलग अलग तरह के बुलेट देखने को मिलते हैं इसमें, मतलब जैसे अभी आप देख सकते हो एनिमी पूरा डिस्ट्रॉय हो गया, तो इस गेम को भी जरूर ट्राई करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा फोर्थ नंबर पर गेम आता है उस गेम का नाम है स्नाइपर एक्सटिंक्शन। गेम पूरे तरीके से Online होगा और गेम का साइज है वो वन जी बी के आसपास रहेगा। और भाई ये भी गेम मैं ऐसे ऐसे ही बोलूँगा कि एक पीसी का टाइटल आपको Android के ऊपर खेलने को मिल रहा है, इतना ज़बरदस्त गेम होने वाला है। स्टोरी मोड तो आपको देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी ज़बरदस्त होगा, और उसमें कुछ आपको स्नाइपर मिशन, कुछ गनशिप मिशन, और इसके अलावा हैप्पी हैवी वेपन्स वाले मिशन भी आपको करने को मिलेंगे, तो बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है। मतलब थोड़ा फौजी स्टाइल बनाया गया है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त लगता है भाई। और इसमें टोटल आपको 130 प्लस यूनिक कैंपेन मिशन है वो देखने को मिलते हैं। तो यार देखो आप कितना अंदाज़ा लगा सकते हो, बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। और कंट्रोल्स है वो काफ़ी ईजी है, बिल्कुल एक ट्रिपल ए टाइटल आपको Android के ऊपर खेलने को मिल रहा है। स्टोरी मोड चल रही है, इसके अलावा अलग अलग तरह की एबिलिटीज़ होती हैं जो भाई मतलब सांस को रोकना एकदम, जैसे कि आपको स्नाइपर फ्यूरी है किसी भी पीसी वाले गेम में मिलते हैं स्नाइपर वाले में, तो सारे फीचर्स आपको इस गेम में भी देखने को मिलेंगे। तो यार ये भी मेरा फेवरेट है, ये भी मैं बोलूँगा कि आंखें बंद करके ट्राई कर सकते हो इस गेम को, आपको काफ़ी मज़ा आएगा। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा फिफ्थ नंबर पर गेम आता है वो है स्नाइपर स्ट्राइक। गेम पूरे तरीके से Online होगा और गेम का साइज है वो पाँच सौ अस्सी एम बी है। यार मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने कम साइज में इतना ज़बरदस्त गेम बन सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो स्नाइपिंग के शॉट दिखाए जाते हैं, जो अलग अलग तरह के मिशंस होते हैं, तो एक स्टोरी मोड में चल रहा है, तो वो चीज़ मेरे को काफ़ी ज़बरदस्त लगी। और इतना ही नहीं भाई, यहाँ पे आपको असॉल्ट वाले मिशंस भी देखने को मिलते हैं, तो उनमें भी जो कट सीन चलते हैं ना, जैसे आप कोई किल कर रहे हो, तो वो भी देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लगते हैं। तो यार मेरे को तो काफ़ी पसंद आया था गेम, मतलब इतने कम साइज़ में और कोई कंपनी में मैंने इतना इतना नाम नहीं सुना था इस कंपनी का, लेकिन इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है और अभी तक गेम के 10 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं। तो यार ये तो हो गई नॉर्मल सी बात है, क्योंकि कंपनी ने काम भी इतना अच्छा किया है। तो मेरे को लगा इस गेम को थोड़ा ऊपर रखना चाहिए, मेरे को भी पसंद आया था। तो यार आप इस गेम को ज़रूर ट्राई करना, मेरे कहने पे कर सकते हो। मतलब जो कटसीन दिखाते हैं ना स्टोरी मोड के, जैसे स्टोरी बिल्डअप होता है कि आपको इनको क्यों मारना है, सारी चीज़ें बताई जाती हैं साथ साथ में, तो वो देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। जैसे आपका कोई मतलब फ्रेंड है ना, वो आगे बढ़ रहे हैं, उसको प्रोटेक्ट करना है, आप जितने रास्ते में स्नाइपर्स हैं, जितने भी एनिमीज़ हैं उनको मार रहे हो, तो ऐसे ऐसे तरह के मिशन आपको देखने को मिलेंगे। तो गेम काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, तो इस गेम को भी ज़रूर ट्राई करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा सिक्स नंबर पर गेम आता है वो है स्नाइपर थ्री डी। गेम का साइज है वो ढाई सौ एम बी और गेम पूरे तरीके से Offline है और शायद ही कोई ऐसा यूज़र होगा जिसने ये गेम ना खेला हो। भाई स्नाइपिंग में बहुत ही पॉपुलर है, अभी तक इसके हंड्रेड मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हो, क्योंकि भाई ढाई सौ एम बी के अंदर जो आपको देखने को मिलता है ना स्टोरी मोड, मतलब आपको टारगेट बिल्कुल सामने नहीं रखा जाता, आपके कुछ मिशन ऐसे आते हैं, आपको हिंट दिया जाता है कि टारगेट कौन होगा, जैसे उसके पास लाल ब्रीफकेस हो सकता है या फिर वो कोई स्नाइपर हो सकता है, तो आपको बिल्डिंग पे फाइंड करना पड़ेगा। तो ऐसे मतलब हिंट दिए जाते हैं और साथ में स्टोरी दिखाई जाती है कि आप क्यों मार रहे हो, तो वो चीज़ें काफ़ी ज़बरदस्त लगती है। और ढाई सौ एम बी के अंदर इतना कुछ मिल जाता है भाई, और एक हर एक फ़ोन के लिए कंपेटेबल है गेम, तो उस हिसाब से गेम को खेलने में काफ़ी मज़ा आता है। मतलब मैं खुद हैरान था भाई, ऐसे छोटे से गेम के 100 मिलियन डाउनलोड, लेकिन नो डाउट भाई गेम बहुत ज़बरदस्त है, तो उसमें आपको काफ़ी मज़ा आएगा। पूरे थ्री डी ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं और कंट्रोल्स में भी कोई इशू नहीं है, बहुत ही सिंपल से आपको कोई भी दिक्कत है वो नहीं आएगी। तो इस गेम को भी ज़रूर ट्राई करना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा सेवन्थ नंबर पर गेम आता है वो है लोन वोल्फ। गेम पूरे तरीके से OFFLINE रहेगा और गेम का साइज़ है वो एक सौ सत्तर एम बी के आसपास है। और भाई ये गेम काफ़ी पॉपुलर है, अभी तक इसके 10 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं और स्पेशल प्ले स्टोर के ऊपर वार्निंग दी हुई है कि इसको सिर्फ 17 साल से ऊपर वाले लोग खेलें। यार स्नाइपिंग गेम्स में मोस्टली यही होता है कि थोड़ी सी वार्निंग होती है कि मतलब ज़्यादा एज वाले ही खेलें, क्योंकि इसमें खून खराबा होता है। और यहाँ पे आपको एक स्नाइपर की स्टोरी भी मिलती है, वो मिशंस क्यों कर रहा है, सारी सारी डिटेलिंग्स आप आगे पढ़ पाओगे, तो वो काफ़ी ज़बरदस्त लगती हैं। तो ये गेम काफ़ी पॉपुलर हुआ था कम साइज़ में, मेरे को भी काफ़ी पसंद आया था, तो आप भी इस गेम को ट्राई कर सकते हो। स्नाइपिंग में बहुत अलग तरह के मिशन आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा एट्थ नंबर पर गेम आता है वो है डेथ डीलर्स। गेम का साइज है वो आठ सौ एम बी और गेम पूरे तरीके से Online होगा। यहाँ पे जो मतलब प्लेयर वर्सेस प्लेयर मैच होते हैं, मतलब जितने आपके सामने लोग हैं ना वो भी स्नाइपिंग ही कर रहे हैं, तो वो आपको भी टारगेट करेंगे। तो कुछ ऐसा ये वाला गेम होने वाला है, मतलब रियल प्लेयर वर्सेस प्लेयर और वो स्नाइपिंग वाला गेम है। सोचो कितना मजा आएगा। लेकिन एक छोटी सी दिक्कत है भाई, ये वाला गेम है ना वो प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया गया है, शायद अर्ली एक्सेस में चल रहा था ऑलरेडी और प्ले स्टोर से रिमूव भी हो चुका है। तो आप किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, आपके फ़ोन में आसानी से वर्क कर जाएगा। तो यार गेम तो काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन इसमें आपकी स्नाइपिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जब मैंने इस गेम को खेल के देखा था ना, मतलब इतनी जल्दी मार देते हैं ना सामने वाले, तो उसके हिसाब से आपकी भी स्नाइपिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। अगर आप इंप्रूव करना चाहते हो तो भाई आप इस गेम को ट्राई कर सकते हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारा नाइन्थ नंबर पर गेम आता है वो है किल शॉट। गेम पूरे तरीके से Online होगा और गेम का साइज़ है वो 120 एमबी है। यहाँ पे गेम की मेरे को ग्राफिक्स क्वालिटी तो पसंद आई, लेकिन कोई स्टोरी मोड नहीं है ढंग का। लेकिन फिर भी अगर आप सिर्फ शूटिंग करना चाहते हो, सिर्फ स्नाइपिंग करना चाहते हो, तब आप इस गेम को ट्राई कर सकते हो, वरना मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि ग्राफिक्स क्वालिटी और जो कट सीन दिखाए जाते हैं वो तो काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन कोई स्टोरी बिल्डअप अच्छे से नहीं होता, तो वो मेरे को थोड़ा सा बकवास लगा। लेकिन गेम काफ़ी मज़ेदार है भाई, एक सौ बीस एम बी के अंदर, और आपको क्या चाहिए यार। तो मेरे कहने पर ट्राई कर लेना, अगर सिर्फ स्नैपिंग करना चाहते हो या कुछ ज़्यादा ही लोड स्पेक्स डिवाइस है, तब आप इस गेम को ट्राई कर सकते हो, वरना जो मैं बाकी गेम्स बता रहा हूँ वो तो काफ़ी शानदार है, तो आप उन गेम्स को भी ज़रूर ट्राई करना। और दोस्तों आज की लिस्ट पे जो हमारा लास्ट गेम आता है जो कि टेंथ पोजीशन पे है वो है stick squad sniper battle ground. Game पूरी तरीके से OFFLINE होगा और गेम का साइज है वो एक सौ पच्चीस एम बी। भाई एक स्टिक एनिमेशन वाला गेम होने वाला है, लेकिन इसके बावजूद भाई इन्होंने जो स्टोरी मोड दिखाया है ना वो काफ़ी ज़बरदस्त है। मतलब मेरा एक आदमी किसी का पीछा कर रहा है, मैं अभी उसको शूट नहीं कर रहा, क्योंकि अगर वो कैच कर लेगा तो ठीक है, लेकिन जैसे ही मेरा मतलब दोस्त खतरे में आता है तो मैं इसको शूट करता हूँ। इस तरह के आपको मिशंस मिलते हैं, आपका कोई डाटा चुरा के ले गया है वो आपको रिकवर करना है, लेकिन जैसे ही आप उसको मारते हो आपका बंदा डाटा उठाए उससे पहले वो कोई और उठा के निकल जाता है, तो ऐसा कुछ होता है कंसेप्ट।
तो मेरे को काफ़ी पसंद आया भाई, एक तो स्टिक एनिमेशन है और ऊपर से इतनी ज़बरदस्त बनाई है, स्टोरी मोड देखने को मिल रहा है, तो इससे बेटर क्या होगा भाई, इतने कम एमबी में इतना अच्छा गेम देखने को मिल रहा है। तो मेरे कहने पे ये वाला गेम ज़रूर ट्राई करना। और दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। वीडियो का लाइक गेम रखते हैं छः हज़ार लाइक, जितनी जल्दी हो सकता है वीडियो को लाइक कर देना और जो आपके दोस्त स्नाइपिंग करते हैं उनके साथ गेम ज़रूर शेयर करना ये वाला वीडियो, ताकि उनको अच्छी अच्छी स्नाइपिंग गेम्स है वो मिल सके। और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन करें ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। And thanks for watching this video.